अगर आप भी अपना इंगलिस इंप्रोब करना चाहते हैं तो इस वीडियो को लाज तक जरूट देखेगा मैं डेली आपके लिए ऐसे ही वीडियो ले के आता हूँ ताकि आप अपने इंगलिस को इंप्रोब कर सकें गाइस अगर आप इस तरीके से अपना इंगलिस इंप्रोब करते हैं तो आप बहुत ही कम समय में अपने इंगलिस को इंप्रोब कर सकेंगे तो गाइस चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा पहला सेंटेंस है यहाँ पर इसकी फ्रेंड पूछ रही तो उसका कॉल आया तो उसका कॉल आया यह बोलती है धीरे बोलो प्लीज कीप योर वाइस डाउन धीरे बोलो प्लीज कीप योर वाइस डाउन आगे देखते हैं गाइस यह बोलती है मैंने कहा न तुमसे ऐसा नहीं है I told you it's not like that मैंने कहा न तुमसे ऐसा नहीं है फ्रेंट जब भी आपको किसी से बोलना हो कि ऐसा नहीं है तो आप इसको इंगलिश में बोल सकते हो वही बोल रही मैंने कहा न तुमसे ऐसा नहीं है I told you it's not like that आगे देखते हैं गाइज यह बोलती है मेरा मतलब वह मुझे पसंद करता है पर हम कपल नहीं है I mean he likes me but not like that I mean he likes me but not like that फ्रेंट्स यहाँ पर situation की हिसाब से बोलती है यहाँ पर यह लड़की बोल देगी तुम दोरों कपल हो क्या तो वही बोल रहे कि मेरा मतलब है वह मुझे पसंद करता है पर हम कपल नहीं है I mean he likes me but not like that I mean he likes me but not like that फ्रेंट्स यहाँ पर but not like that का मतलब कपल से लिया गया है आगे देखते हैं गाईज यह बोलती है मुझे जाना होगा I have to go I have to go मुझे जाना होगा तुम पागल हो गए हो have you gone mad have you gone mad तुम पागल हो गए हो तो गाईज यह बोल रहे कि मैं तुमारे घर रात में आऊँगा तो वही बोल रहे तुम पागल हो गए हो have you gone mad उन्हें पता भी नहीं चलेगा कि मैं वहाँ हूँ she won't even know I am there she won't even know I am there उन्हें पता भी नहीं चलेगा कि मैं वहाँ हूँ तो यह बोल रही है कि तुम्हारे ममी को पता भी नहीं चलेगा कि मैं वहाँ पे हूँ She won't even know I am there मुझे पढ़ना है और मैं serious हूँ I have to study I am not kidding I have to study I am not kidding मुझे पढ़ना है और मैं serious हूँ तो गाइस यह बोल रही है कि मुझे पढ़ना है I have to study और मैं serious हूँ I am not kidding आगे देखते हैं यहाँ पर यह बोल रही है हम साम को मिलते हैं I'll see you tonight I'll see you tonight हम साम को मिलते हैं यह reply में बोलता है Okay bye mom, see you later mom Okay bye mom, see you later mom Guys यहाँ पर यह अपने बेटे के बारे में पूछे तो यह बोलता है मैंने उसे अभी तेक उठाया नहीं I didn't get him up it I didn't get him up it मैंने उसे अभी तेक उठाया नहीं अगर आपको इसको दूसरे तरीके से बोलना हो तो आप इसको बोल चकते हो I haven't got him up it मैंने उसे अभी तेक उठाया नहीं Guys, get का third form got भी होता है gotten भी होता है तो आप यहाँ पर got भी लगा सकते हो I haven't got him up it मैंने उसे अभी तेक उठाया नहीं तो यह बोलती है वह शायद अभी भी सो रहा है He is probably still sleeping He is probably still sleeping वह शायद अभी भी सो रहा है तुम्हें उसे उठाना चाहिए You have to make sure he is up You have to make sure he is up तुम्हें उसे उठाना चाहिए तो guys कह रही ही कि तुम्हें उसे उठाना चाहिए तुम्हें देखना चाहिए कि वह उठा है कि नहीं You have to make sure he is up आगे बोलती है मैंने कितनी बार तुमसे कहा है I have told you this a thousand times I have told you this a thousand times मैंने कितनी बार तुमसे कहा है कि देखना चाहिए कि वो उठा है कि नहीं I have told you this a thousand times आगे बोलती है चलो बेटा उठ जाओ Come on honey, it's time to get up Come on honey, it's time to get up चलो बेटा उठ जाओ आगे देखते हैं गाईज वहाँ पी ये लड़का नहीं था ये बोलती है वहाँ कल रात को घर आया था या नहीं Did he come home last night or not? Did he come home last night or not? वहाँ कल रात घर को आया था या नहीं तब ये बोलते है गाईज मुझे नहीं पता मैं लेट आया था, मैं काम कर रहा था I don't know, I got home late I was working I don't know, मुझे नहीं पता I got home late, मैं लेट आया था I was working, मैं काम कर रहा था ये बोलती, तुम काम कर रहे थे You were working You were working, तुम काम कर रहे थे हमने इसके बारे में बात की थी We have talked about this We have talked about this हमने इसके बारे में बात की थी मैं तुम पर विश्वास नहीं कर सकती I can't believe you I can't believe you मैं तुम सब विश्वास नहीं कर सकती तो guys ये बोल रहे कि मैंने इस बारे में बात किया था कि तुम काम नहीं करोगे और तुम बोल रहे हो कि तुम काम कर रहे थे You were working कि हमने इसके बारे में बात की थी we have talked about this कि तुमको काम करना है कि नहीं we have talked about this I can't believe you, मैं तुम पर विश्वास नहीं कर सकती I can't believe you तब यह call करती है अपने friends के बास बोलती है क्या होँआ बिल की आवास थी was that will I heard back there was that will I heard back there क्या होँआ बिल की आवास थी तो यह guys यह जब call करती है इसको किसी बच्ची की आवास सुनाई देती तो भी बोल रही है was that will I heard back there क्या होँआ बिल की आवास थी जो मैंने वहाँ पर सुनी तो यह बोलती है नहीं यह तो mic no it's just mic no it's just mic नहीं यह तो mic है तो guys यह बोलती है विल कल रात तुम्हारे यहां नहीं था didn't will spend the last night at your home didn't will spend the last night at your home will कल रात तुमारे यहां नहीं था guys इसके बेटे का नाम will है तो यह बोलती है guys वो तो कल रात सब 8 तक चला गया था no he left here a little bit after 8 p.m no he left here a little bit after 8 p.m नहीं वो तो कल रात सवा आठ तक चला गया था तो यह बोलती हो के मुझे लगता है कि वह स्कूल के लिए जल्दी निकल गया I think he left early for school I think he left early for school मुझे लगता है कि वह स्कूल के लिए जल्दी निकल गया होगा I think he left early for school तो guys, इसके friends बोल रहे हैं कि अजीब है, वह यहां भी नहीं है, that's weird, he is not even here, that's weird, he is not even here, अजीब है, वह यहां भी नहीं है, यहां भी यह पुलिश टेशन आती तो बोलती है, मैं यहां एक घंटे से आपका इंतजार कर रही हूँ, I have been waiting for you here, for an hour, I have been waiting for you here, for an hour, मैं यहां एक घंटे से आपका इंतजार कर रही हूँ, तो guys, यह बोलता है, देखो, बढ़ती उम्र है, दोस्तों के साथ कुछ प्लान करके कहीं चला गया होगा, look boy, he is probably just playing hooky, look boy, he is probably just playing hooky, देखो, बढ़ती उम्र है, दोस्तों के साथ कुछ प्लान करके कहीं चला गया होगा, he is probably just playing hooky, इसका मतलब है कि, to be away from school without permission, और be absent from school, तो वही बोल रहा है, guys, देखो, बढ़ती उम्र है, दोस्तों के साथ कुछ प्लान करके कहीं चला गया होगा, look boy, he is probably just playing hooky, आगे देखत बोलती है, वह ऐसा नहीं है, he is not like that, वह ऐसा नहीं है, he is not like that, वह ऐसा नहीं कर सकता, he would not do that, वह ऐसा नहीं कर सकता, he would not do that, आगे बताती ही, guys, उसके एक दो दोस्त हैं, he has a couple of friends, he has a couple of friends, उसके एक दो दोस्त हैं, लेकिन बाकी सभी बच्चे मतल्बी हैं, but all the other kids are mean, लेकिन बाकी सभी बच्चे मतल्बी हैं, वह उसे चढ़ाते हैं, उसका मजाक उडाते हैं, they make fun of him, they call him's name, they make fun of him, they call him names, वès उसका मजाक उडाते हैं, उसके कपड़े पर हसते हैं, they laugh at him, his cloths, they laugh at him his cloths, उसके कपड़े फर हसते हैं, उसके ऊपर हसते हैं तिया बोलता है guys, उसके कपड़ों से क्या problem है, what is wrong with his cloths, what is wrong with his cloths, उसके कपड़ों से क्या problem है, यह बताती है, मुझे नहीं पता क्या है, important है, I don't know, does that matter, I don't know does that matter, मुझे नहीं पता है क्या है important है तो यह बोलती है वह सम्मेदन सील बच्चा है his sensitive kid his sensitive kid वह सम्मेदन सील बच्चा है तो guys यहाँ पर यह इसके uncle के बारे में पूछता है तो वो बोलती है लेकिन उसका इससे कोई लियना देना नहीं है but he has nothing to do with this but he has nothing to do with this लेकिन उसका इससे कोई लियना देना नहीं है guys यह बहुत ही common sentence है जब भी आपको बोलना हो लेकिन उसका इससे कोई लियना देना नहीं है तो आप इसको इंग्लिश में बोल सकते हो but he has nothing to do with this लेकिन उसका इससे कोई लियना देना नहीं है तब यह बोलता है guys, तुम मुझे उसका number क्यों नहीं देते, why don't you give me his number, why don't you give me his number, तुम मुझे उसका number क्यों नहीं देते, तुम बोल दी, अच्छा ठीक है मैं Lonnie को phone करूंगी, okay fine, I'll call Lonnie, okay fine, I'll call Lonnie, अच्छा ठीक है मैं Lonnie को phone करूंगी, आपसे बात करने से पहले वा मुझ से बात करेगा, guys आज के लिए इस वीडियो में इतना ही जरूर बताना कि आपको वीडियो कैसी लगी, अगर आपको वीडियो थोड़ी से भी यूसफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और कॉमेंट करके जरूर बताइए, और guys अगर आप इस चनल पे नए हैं त प्लीज चनल को सब्सक्राइब कर लीजे, मैं डेली आपके लिए ऐसे वीडियो लेके आता हूं ताकि आप अपने लिच्टों इंप्रूब कर सकें, मैं आपसे अगले वीडियो मिलता हूं, टिल लें टेक केर, कीप प्रेक्टिसें और थैंक्स फोर वाचिंग